श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, हमारे जीवन से कुछ जुड़े ऐसे कार्य होते हैं जो कि हमारी नाभि से ही जुड़े होते हैं और ऐसे में ही दोस्तों कुछ टोटके और उपाय नाभि के बताए गए हैं जिनको अगर इंसान करता है तो उससे बहुत ही ज़बरदस्त फायदा प्राप्त होता है और साथ ही साथ बहुत ही लाभ प्राप्त होता है। और इंसान के जीवन की उन नाभि के इस छोटे से उपाय से इंसान की जीवन की आ रही सभी प्रकार की समस्याओं को भी दूर किया जा सकता है। कैसी भी समस्या हो, धन को लेकर समस्या हो या फिर व्यक्तिगत समस्या हो या फिर शरीर में किसी प्रकार की बीमारी हो, सभी प्रकार की समस्याओं को दूर करने के लिए नाभि का भी कुछ ऐसा उपाय है जिसको अवश्य ही करना चाहिए। ऐसे में दोस्तों आज mohini ekadashi है और आज guruwar भी है, यानी कि दो दो पर्व हैं। mohini ekadashi भी भगवान श्री हरि विष्णु को प्रिय होती है और साथ ही साथ जो guruwar का दिन होता है यह भी भगवान श्री हरि विष्णु को ही समर्पित होता है। तो ऐसे में दोस्तों आज आप लोगों को हम एक नाभि का उपाय बताने वाले हैं, लेकिन वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य करें। तो दोस्तों आज रात्रि में आप लोगों को मात्रा हर्षण योग पड़ा है। आज रात्रि में आप लोगों को एक चुटकी हल्दी लेनी है और एक चुटकी हल्दी आप लोगों को लेकर मात्र सोने से पहले कुछ मिनट्स पहले, बारह बजे से कुछ मिनट्स पहले आप लोगों को एक चुटकी हल्दी लेकर और अपने अनामिका अंगुली से आप लोगों को उस एक चुटकी हल्दी को अपनी नाभि पे लगाकर आप लोगों को यह शब्द बोलना है, ओम वासुदेवाय नमः, ओम वासुदेवाय नमः। दोस्तों यह शब्द बोलकर आप लोगों को बिल्कुल चुपचाप सो जाना है। दोस्तों अगर आप लोग यह कार्य शुक्ल पक्ष यानी कि guruwar के दिन करते हो तो एक शुक्ल पक्ष में दो guruwar तो आराम से पड़ ही जाते हैं। यह कार्य करने से आप लोगों को आर्थिक लाभ की प्राप्ति होगी, तो अवश्य करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें।